Hello Everyone तो इतने दिन से हम इस चैनल पे जो डिसकशन करते आए हैं वो रहा है गेट गेट और गेट तो इस बारना हम थोड़ा हट के कुछ डिसकस करते हैं जैसे मैंने पहले ही बताए कि लाइफ में बहुत सारी उपरचुनिटीज हैं एसा नहीं कि एकी उपरचुनिटी के दम पे हम बैठे हुएं तो आज चलिए कुछ नया डिसकस करते हैं ये एक बहुत लॉंग जर्नी होने वाली जैसे मैंने बताए बहुत सारी उपरचुनिटीज हैं पर चलिए आज एक फर्स्टेप लेते हैं आज कुछ नहीं चीज के बारे में डिसकस करते हैं एक जो ट्रेंड चलते हुए आरा इतने दिनों से हर किसी ने एक कॉमन वर्ड सुना होगा जो है स्टार्ट अप तो स्टार्ट अप के बारे में नया चीज जानते हैं कि क्या है क्या नहीं उसके बारे में कुछ डिसकस करते हैं और इस डिसकसन के लिए हमारे साथ है रूदर प्रतापसिंग जो 2019 Electrical Engineering Pass out from NIT राइपूर है वो एक स्टार्ट अप में काम कर रहा है in the field of data science तो सबसे अच्छा होई है कि जो सच में उस field में काम कर रहा है डारेक्ट उससे जानते हैं So without wasting any time चलिए देखते हैं रूदर क्या बोलता है इस बारे में So hello everyone, अभी जैसे मैंने बताया आपको रूदर है मिरसाथ जो college का junior है और as a friend जैसा ही है तो यह स्टार्ट अप में काम करता है तो जो भी लोग है यह वीडियो में उसके लिए बना रहा कि कम से कम लोगों को एक idea मिले start-up culture के बारे में क्यूंकि start-ups साचकल इतने यह रहते हैं well growing है इतने इतनी quantities में आ रहे हैं तो एक काफी अच्छी opportunity रहती है तो रूदर के साथ discussion करते की कैसा रहेगा और जैसे मैंने बताए तो मेरा first video इस channel पर इस concept का कि आपको अलग-अलग job के बारे में यह सब discussion करेंगे और भी लोगों से तो देखते जाएगे और भी फायदा होता है तो रूदर थोड़ा इंट्रोड्यूस कर दा अप खुद को हाइवरिवन तो जैसा कि सर ने बताया मेरा नम रूदर है और मैं 2019 बाच्छ वीट्यक्रकल इंजिनरी से मैंने की है अनाइटी राइपूर से तो बेसिकली आज हमारे वीडियो का में मोटीव है कि सब को पहले तो हम लोग स्टार्ट करेंगे कि हम लोग कि मैंने कैसे स्टार्ट किया अपना केरियर तो पहले तो नॉर्मली सेकेंड यर तक जब मैंने कॉलिज स्टार्ट किया था तो सब कुछ नॉर्मन चल रहा था फिर उसके बाद चालुआ जब हमारी कोर इंजिनेरिंग की प तो मैंने तो जो जिल गुडवार भी एक सचीक पाहा हुई। तो इसके बादि मैंने अपने एक सेनियर भाद की तो उन से पूछा की मतली अब मेरा इंटरस्ट निया तो अब मुझे क्या करना चाहिँ हैं। तो फिर उन्होंने मुझे बताया था कि कॉलेज प्लेस्मेंट्स और बाकी सब चीजों के अभी तू कोई स्किल डेवलप कर जो तेरे काम आजए और तू बार में उसके बेसिस पे जॉब या जो भी तूरे करना है वो तू कर सकते है तो उस ताइम जब मुझे तो कोई से मैंने अपने फिल्ड को एक्स्प्लोर करना चालो किया तो उसके बाद मैंने फिर अपने फ्रेंड्स को बताया तो मेरे कुछ दो तीन फ्रेंड्स तो वह भी उनकी भी सिच्विशन मेरी तरह थी तो मैंने उन्हें बताया यह ऐसी फिल्ड है तो हम तीनोंने एक साथ तो हमने सीनियर से बूचा कि इसको मतब फील्ड में हम लोग कुछ सीखने के लिए में क्या करना चाहिए तो उन्होंने बता है कि कॉम्पिटिशन होते हैं और भी बहुत कुछ होता है तुम ऑनलाइन लर्निंग कर सकते हो तो उस टाइम हमने फिर डिसाइड किया कि हम लोग दीरे दीरे सीखना स्टार्ट करते हैं और उसके बाद हम लोग कॉम्पिटिशन पर ट्राइ करेंगा तो उस टाइम फिर जब हमने ऑनलाइन क्लासे स्टार्ट की फिर वहां पर हम लोग ऐसे ही लेक्चर्स देखते थे और जो भी वहां पर रिक्वार्मेंट्स हो थी वो अ सब्मीट करना था बस तो उसमें हमने उस पर हमने वे कौलिफाई कर लिया था फिर नेक्स एक और मेंटर्शिप आथिस वर्स्ट हम लोग जब कौलिफाई के रहे तो इस कॉंपेटिशन में अशा था कि हमें एंटर्शिप मिलेंगी तो हमें गाइड करेंगे वो डेवलब करने के लिए और उसके यह दो घर लाइसर राउंड जाएंगे ते धाल ऐगा है तो यह सब अंप्टिशन है यह सीखते गए यह तेर दे एगार लिए अरणी सिर्फ भाएंगे। कि आ प्रेस जीता अब तो वहां से अम्हार से लगा लोगा है हम तीन फेरेट वहां लेल और लोगा है वह अब गुज़ कि वहां क्यां उप्रेज नहीं है, यह लोगा है नहीं नहीं वहां प्रेस को झासाद है कि चलो इसी फील्ड पे आगे बढ़ते हैं तो वहां से मेरी फिर्स टाइम डीटा साइंस में जरनी स्टाट वी और फिर उसके बाद मेरे जॉब सच की कॉलेज में मेरे पॉइंटर उतने अच्छे नहीं थे तो कुछ कंपी समय में बैठना चाता था उनमें रिग्वायर्मे कि मुझे उसी में अच्हा लग जा था तो फिर उसके बाद से मैं इस प्रॉब के लिए मैं कैसे अप्लाई करो नर्मली प्राइवट सेक्टर में सिर्फ एक चाम आती अपके स्केल्स्किल्स जर्ट और स्टाटफ में लोग एक्षीज लिए आपके स्केल्स यह लिए एक्री कि सब दो पलु रहमा है सबुए बार छो कि सबुए काम तो उसके बाद न हरते हुई अर में तो अरज रहे हमारे वद बार टिव Bereब में डाओ के लिए कि हम लोग डिफरेंस बता सकें कि दोनों कैसे बहुत प्रफिया यह एक में पर एक यह कंक्लूजन डिराइब कर पा रहा हूं कि जो प्राइवेट सेक्टर उसमें स्किल्स की बहुत वैल्ली तो वह डेवलप करना पहले से चालू करें क्यूंकि जनरली जैसे हम तो ज करना एक्सपोजर लेना फिर यह सारे एक्सपीरियंस अच्छे काम आते होगे और मैं यह भी बोलना चाहूंगा कि आप जाते हो कॉम्पेटिशन पर वहां पर बाकी लोगों को दिखते हैं वह लोग कैसे प्रिपैर कर रहें यह सब भी देखते हैं तो आपको पता चलता है कि वाल कैसे ग्रो कर रहें आपको और क्या-क्या करने कि देखते हैं कहां आइटी बॉंबे में गए थे नहां तो वहां पर वहां के टेक्निकल पर हम लोग का एक कॉम्पेटिशन था डेटा अनेलेटिक से रिलेटेट था तो हम लोग और एक और चीज़ पर मैं कोई अच् अच्छी जगे भी वह हो जाता है पर मैं परस्नली यह बिलीव करता हूं कि अगर आपका जो काम है आप उसको नहीं कर रहे तो वर्थलेस लगता है फिर मतलब ऐसा लगा कि हर दीन एक काम पर जाने बर्ड़न ही है तो तुम्हारा कैसा है मतलब जॉब इंजॉइ कर रहे कै क्रमा कि कहता हैं बहुत करनाहा को भी यह अपनी जोज करेंके वन क्ते होता दो थी मैं न ओक चाहता है तो तो पहले तो थर्ट जैसे सिंस फिल्ड मेंए तो अगरे जादने नोग म disciplines को थे सहार नहीं के मैं शच्टोबग स्था लोग जे जाए बरेसें नहीं के बड़ीं उ इस फील में हूँ, नहीं तो नॉर्मली आप किसी भी कंपनी में जा सकते हैं, आपने स्किल्स डेवलब करें, इसी कोई दिक्टर की बाती है, तो मैंने फूर्थ एर में अपना जॉब सर्च किया, और थार्ड एर मैंने एक इंटर्शिप करें रखिती हैं, अपने फील से रि हैं और इसे अपलाई किया, तो सब आपको सीवी में आएगा तो आपको रिक्रूटर से जादा अटेंशन मिलें, तो सीवी भी बहुत मैंटर कर जाते हैं यहां पर फिर वही था, मेरा ऐसा था कि ठीक है, कॉलेज प्रिसमेंट का नहीं हो रहा है, थोड़ा टेंशन होता है कॉलेशोर आ follow the college प्रिसमें जाएटे, क्याटे हैं और आपको कि अबागा बेटाः मेल्सलीन कि अपको कि नहीं है लुपती है, निन के लिएन होता लेगा देल्गाई कि ऊच्छा की ओधी यह कि अप्रवात बढसे हमें इस प्राइव सेटर से कुराई करका है यह अपने सेनियर को अपना करता था एक अजा एक हुआ जहींचें चुछ पेंड़स्य है दो आट मुझें परोगी पर शीमियनों जो आट एक एक वहालो है लिए उर्क अपना ब्हुट दिए कि भी भी ऐसे नहीं इस दीन, मैं बड़ू है। इस काम कर अभी दो एंपरुव करता था लिए लो पुर इस कंपनी अड़ी करें और भी ख़ी उइन रचाहा केमुछारें। काम अपने मज़े से गता है और यहां पर मैं जहां पर हुआ पर एंवार्मेंट भी काफी सही मिला अभी तक मुझे तो तो अभी ऐसा लगाने की काम करें पर देन यह बहुत इंपोर्टन आपर जैसे मैं बताया कि काम जो भी कर रहें कर तो डियलोपमेंट भी होगा आप अब मैं सबसे दूर भागो तो चलो यह अच्छा लगा तुम्हारे बारे में और जैसे तुमने बताया कि तुम्हारे एक दोस्ता में भी प्लेस हुआ तो वह जैसे वह वह एस्टैब्लिश्ट कंपणी होगी और तुम स्टार्ट अप में तो क्या डिफरेंस लगता है कि क अभी प्लेसट कंपनी हो अधिया फ्राइट में कैसी क्या क्राइटेरिया अप मुस्ट्री जो आपके साथ काम करेंगे वह कलिक्स यंग रहेंगे और जो बहुत बड़ी नहीं होती है बड़ी इस इत्नी बड़ी होते आपको हर चीज के लिए श्पेशलाइज है कि कुई तो नहीं नहीं हमारे पास हमें आप मेरे हम दम्रमालिख और पास के दिशिए हैं तो आप मैंने चिशिह ultr worry वह यह रहते हैं कि जो सीघ्ट के एक टारे हैं और अज़ दाइन वह नहीं में चाहिए जाओ समेशनल क्हちゃ lotta हमें ध्यवर्ट्रॉकिर सपर्ट्ग एमने को तो फिर अगर बड़े कंपनीश जादा बड़े पृद्ट कंपनी प्रहते हैं बड़चान ऑफ ले गड़र ले गड़ा था वे दिनॉट के ट्रीजा हो तब है कि अजय ते लेख रह में है, आप आप अपन दुप आप लेका वावार कुछा का वे प्रीजा ज़रोड़ा है झालोरा हि वर लुपान पहला है जए रहा है स्थिर जोप गिए जाय चाहिए को और मेरे जॉब से बड़ाने कोई दोर्शी ने पाट से पतार्ट अब हो जाय हूं तो जोब आए जाय हो थारिया निसे बनी कोई एसे इस क्या है कि दोर्ख नहीं करें आए प्राप्टिस इन करें बदाता है कि कॉलेज के बच्चे अभी निकल रहे हमारा है हाइरिंग होना चाहिए ऐसा नहीं होता हुआ जैसे वैसे मैं बताओ तो मुझे भी स्टार्ट अप का इतना एडिया नहीं की मतलब मेरे कॉंटेक्ट्स में है कुछ लोग पर जैसे रूद रही है जो जिससे में सब ज्यादे डीटेल में बात किया अभी जैसे वने बैंगलोर गया था मैं तो रुका भी साथ में ट्रेवल भी किये तो तब में को काफी इंट्रेस्टिंग लगा एक कंसेप्ट क्योंकि जैसे इंडिया में थोड़ा क्या होता है ना मेंटेलिटी अभी भी हमारी थोड़ी ना यह है कि ज्यादा चीजों से बाहर निकलने का ट्राइं नहीं करते जैसे मैं खुद भी बतार हो जो मेर रिस्क इन्वाल रहता है फिर कैसे क्योंकि छोटी सी कंपनी है तो जो मेरा एडिया था कि वर्क भी जादा रहेगा वैसा रहेगा तो कैसा तुम क्या बोलोगे इस पर कि रिस्क कैसा है ग्रोथ कैसी होती स्टार्ट अप में वैल्यू वाइज और मोनेटरी ग्रोथ भी जाके इंडर्वीज दे सकते हैं अगर आप क्या स्केल्स है तो आप हायर जाएगे नौर्मली प्राइवेट फिल्से ही वर्क करती हो बड़ करती हो जासे कंपनी गिर गई या कुछ फेक्टर से कारें उनकी ग्रोथ कम होरी है तो फिर उस चीजों में रिस्क होता है और सतर्टस होने नहीं लेगा दोकह अ कंपर दोटन हो मिलते हैं प्रिक कल्चर टार्टप क्लचर जय मिलता है हिह घॉर्ड को बlexig रहेगा कि हर जो जो भी रहेगा के साथ काम करने वह बोला न लिए को पैसंडलि सब काम करतें जहां तक मैंने अपने साथ कोसितर अगे कि काफ कि इस बकिवान तो फुटीज फुटीज वाली होंगे तो उनका ब्रेन हमारी तरहा वर्ट करता है काफी यंग तो हमेशा हर चीज के लिए रड़ी रहते हैं तुरन प्रब्लम्स में कुछ भी प्रब्लम्स अरही है वहां ऑया, इम्हें रहे इस में एक एंपर्टेंग कोई चल्दी कोई शॉक्पल्म एप बहुत जल्दी से घुजी जया जबे कि अपयर कहता है जैसे कभी हमें काम होता है उलगाता हुता है जैसे हमारी कंपनी है Play podcast , ओग ऑगया काम कटी है तो इस टाइम अप्राइक टाइम होगा आपल की अब यज्यादा काम होगा है मेरी कम्तिय है जो हमिर वर मेरे काम करिता अभी तो अब थोड़ा गह थासध रहते हैं तो उसी सबसे है काम कि र returns क्यार्में Whenever पर आपकर काम है तौ आपको तो पाम कुरतेगा है तो हमारे असर है लेकिन कभी कभी असर भी रहता है कि आप नॉर्मल रिलाक्स्टेट में हों कि अभी सब कुछ चल रहा है अच्छे से सब कुछ आपके प्रोडेक्ट्स रेडी है सब चके सही से कांग कर तो यहीं सीन दरता है तो मानलो अगर अभी कोई नया बंदा है कोई फ्रेशर है जो वीडियो देख रहा है अगर मैं तुमको बोल रहा है कि इसको कण्विंस करो कि start-up is better तो क्या बोलोगे तू start-up is better for a young person in the sense कि you have a good learning opportunity क्योंकि अभी तुम इस stage of career में हो जिसमें तुम रिस्क ले सकते हो कि अभी मैंने risk लिया तो मैं evolve हो सकता हूं कि मेरे पास time है और कुछ करने का तो यही एक time में आपके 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 लिए बास की नए चीज एक्स्परिम्यंट करने का और थोड़ा रिस्क भी तो चलता है क्योंकि आपके लिए भी स्वाल बैक करने का तो मैं यह यह बोलोगा कि तू मैं यह यह बहुलोंकि यह जो एक्से रिर्निंग और monetary growth कैसी है? monetary growth तो भई private sector skills पर dependent है तो आपकी skills जैसे company आपको वैसा treat करेगी तो वैसा reward करेगी तो आपने अगर कुछ ऐसा किया जिस से company की growth हो रही और पूरी company की समझ लेजिए कि एक सथ growth हो गई जैसे demonetization कि टाइम पेटियम की एक दम rapid growth हो गई तो तो किसलिए उस टाइम अगर कंपनीयां से ग्रोकर गरों तो अब की मॉनेटरी वेल्यू बढ़ते जाएगए कंपनी की मॉनेटरी वैल्यू अब तो कंपनी बड़ी होते जाते हैं स्टॉक के प्राइजेस बढ़ते जाते हैं तुम्हारा जैसे अभी मैं पूछो तो फ्यूचर एस्पिरेशन क्या है कि क्या लगता है और क्या कर सकते क्योंकि तुम भी जिस्ट जॉइन के 8 months हुआ है अभी तो फ्यूचर एस्पिरेशन मेरे मतलब अभी मैं step by step इस दिन मुझे लगेगा की चेंज करना चाहिए तो तब मैं अपने अच्छे स्टेट में हूं कि अभी तो मैं यहां पर हूं तो अगर कोई चेंजिस करने तो फिर जब मुझे लगेगा तो मैं जरूर उसके औरे हैं सोचूनगा तो चलिए यहां फिर एंड करते conversation पर यह है कि यह तो first conversation था तो ऐसा नहीं मैं बोलूंगा आप अगर देखिए जैसे आपने वीडियो देखा कुछ-कुछ कुछ पॉइंट्स मिला आपको start-up के बारे में या for example data science ऐसा आपको कुछ भी question लग रहा है पोस्ट कीजिए comment कीजिए तो एक वीडियो फिर हम ऐसा भी बनाते कि रूदर की तुम ना उन questions के answer देना मैं तुमको चाट के दूँगा एक तो just as a question answer क्यूंकि अभी तो हम दोनो इंट्रैक कर रहे हैं बहुत सारे questions हो सकते हैं जो मैंने नहीं पूछे पर किसी और तो आपको satisfaction ज़रूर भी लेगा अगर आप जबर जसी कोई काम करें तो मैं आप कभी खुश ने होड़े क्या कि इतने भी पैसे बने हैं ठीके रूदर thank you for joining us देखते आगे फिर और वीडियो बनाते चाहेंगे तुमारे साथ भी और जो जो नहीं लेर्निंगे सब मतलब ऐ जैसा है कि sharing करते रहेंगे knowledge sharing है क्योंकि बहुत लोग जैसे मैंने बताया ना even मैं भी बोलो ना मुझे भी startup के बार में इतना idea नहीं है वो तो तुम मिले तुमसे इतना discussion हुआ तो मैं बोला कि चलो यार यह वर्थ है ऐसा करके अभी और भी देखते हैं और भी questions आएंगे त उसमें फिर तुम बताना लोग को कि कैसा है क्या है शेर करना अपना experience और best of luck तुमको भी future के लिए अभी अच्छा लगता है मतलब साच में बहुत एक अच्छा satisfaction आता है कि तुम अपना work enjoy करते हो ना तो मजा आता है thank you sir मजे हमता बिस वीडियो के बुलाने के लिए I hope मैंने आपकी help किया सब को message देने हैं चलो फिर मिलते हैं फिर से कभी